तो आज मैच खेला गया Kerala Blaster versus Mumbai city FC और Kerala Blasters के फैंस के लिए भाई अच्छी खबर दी है Kerala Blasters की टीम ने 2-0 से ये मुकाबला जीता है Kerala Blasters ने। और भाई आप लोगों को मैं बता दूं कि किस तरीके से यहाँ पे देखिए Mumbai city FC आज भले यहाँ पे पोजेशन Mumbai city FC का आप कह सकते हो कि मोर देन 60 था और उसके बावजूद यहाँ पे भाई 65% पोजेशन था, 81% यहाँ पे पासिंग एक्यूरेसी थी, अगेंस्ट 67% पासिंग एक्यूरेसी Kerala Blasters की। और यहाँ पे बस एक चीज का डिफरेंस हुआ भाई, यहाँ पे नंबर ऑफ शॉट भी जो गोल पोस्ट पे मारे दोनों टीमों ने 10-10 मारे हैं, लेकिन shot on target Kerala Blaster के 3 थे जिसमें 2 गोल में कन्वर्ट हुए और एक शॉट ऑन टारगेट ही मुंबई सिटी ले पाई। आपको मैं बता दूं कि इलेवेंथ मिनट में ही दिमित्रियोस ने Kerala Blasters की तरफ से एक गोल मार दिया था और उसके बाद पेपरा ने भाई 45 प्लस 5 मिनट में दूसरा गोल मारा, जिसके चलते भाई First हाफ में ही 2 गोल से ऊपर थी Kerala Blasters की टीम। और आपको मैं बता दूं कि भाई Kerala Blasters अपने होम ग्राउंड में आज तक ISL में एक भी मुकाबला नहीं हारी है जब वो First हाफ में लीड कर रही होती है, तो भाई उसको कंटिन्यू रखा है Kerala Blasters ने। और आज मुकाबला जीतने के बाद Kerala Blasters ने अपने 11 मैचेस में 7 विन 2 ड्रॉ 2 लूज के साथ में 23 पॉइंट के साथ टेबल पे दूसरे नंबर पे बनी हुई है। गोवा अभी भी 23.9 मैचेस के साथ में 1 पे है, लेकिन Mumbai city FC भाई Mumbai city FC ने इस ISL की अपनी पहली हार जो है वो कंसीड कर ली है। 10 मैचेस में 5 विक्ट्री 4 ड्रॉ 1 लूज के साथ 19 पॉइंट के साथ वो टेबल पे चौथे पॉइंट पे है मोहन बगान के जस्ट नीचे, क्योंकि मोहन बगान भी 19.9 मैचेस में 2 लूज 6 विक्ट्री 1 ड्रॉ के साथ में टेबल पे थर्ड पोजीशन पे है। तो ISL में टॉप 2 में बने रहने की रेस में भाई FC goa और Kerala Blasters अभी भी लीड करती हुई, और उम्मीद है भाई आपको ये मैच जो है Kerala Blasters versus Mumbai city FC भाई पसंद आया होगा। और जो स्ट्रेटजी भाई कोचेस की थी वो भी शायद मुंबई सिटी, आपको मुंबई सिटी की, अब देखिए भाई जो, जो हमारे गुप्ता थे, गुप्ता जी थे हमारे राहुल गुप्ता जी, जिन्होंने पिछले मैच में बहुत सारे रेड कार्ड बांटे थे, बांटे थे Mumbai city FC और मोहन बगान के मैच में। तो देखिए मोहन बगान भी अपना पिछला मैच हार गया जिसमें भाई 3 प्लेयर नहीं खेल रहे, तो आज मुंबई सिटी भी भाई उनके मेन प्लेयर नहीं खेल रहे थे, तो स्टुअर्ट नहीं खेल रहे थे, आकाश मिश्रा नहीं खेल रहे थे, तो उसके चलते भाई आज का मैच भी मुंबई सिटी हारा है। तो हार भले Mumbai city FC की हुई हो, लेकिन स्क्रिप्ट शायद राहुल गुप्ता ने लिखी है। आप लोग एग्री करते हैं कि नहीं भाई ये बता सकते हैं। और Kerala Blasters के फैंस तो भाई बिग बिग कॉन्ग्रेचुलेशन।